प्रिय विद्यार्थियों, आज हम बहुविकल्पीय प्रश्न करेंगे। सबसे पहले आपने अपनी नोटबुक में, हिंदी लैंग्वेज की नोटबुक में दिनांक लिखनी है, उसके बाद पुनरावृत्ति लिखनी है और फिर उसके बाद बहुविकल्पीय प्रश्न लिखने हैं और फिर अपना काम को स्टार्ट करना है। तो इसमें पहला प्रश्न है, लिखकर विचारों को प्रकट करना भाषा का कौन सा रूप कहलाता है? तो वो रूप लिखित रूप कहलाता है। आपने सिर्फ आंसर लिखित ही लिखना है, मौखिक नहीं लिखना है, संकेत नहीं लिखना है, जो आंसर उसका करेक्ट है वही आंसर लिखना है। किसके द्वारा भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान होता है? तो व्याकरण के द्वारा हमें भाषा का शुद्ध रूप का ज्ञान होता है। हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो हिंदी दिवस 14 सितंबर को मनाया जाता है। कन्नड़ किस राज्य की भाषा है? कर्नाटक जो है उसकी राज्य राज्य की भाषा कन्नड़ है। रेडियो पर समाचार सुनना भाषा का कौन सा रूप है? तो रेडियो से आप अपने कानों के माध्यम से सुन रहे हैं तो किसी के बात जब सुनते हैं तो वो मौखिक रूप होता है। केरल की भाषा कौन सी है? तो केरल की भाषा मलयालम है। भाषा के संविधान में कितनी भाषाओं को सम्मिलित किया गया है? तो भाषा में 22 भाषाओं को सम्मिलित किया गया है हमारे संविधान में। अब आपका क्वेश्चन है कि इन भाषाओं की आपको लिपि बतानी है। उर्दू की लिपि फारसी है, संस्कृत की लिपि देवनागरी है, पंजाबी की लिपि गुरुमुखी है और अंग्रेजी भाषा की लिपि रोमन है। ठीक है। अब यहाँ पर है आपका कि रिक्त स्थान आपने भरने हैं, तो ये मैंने पहले ही बता दिया आपको कि हिंदी भाषा की लिपि देवनागरी है। तमिलनाडु में तमिल भाषा बोली जाती है। संस्कृत भाषा की जो जननी है या उसकी लिपि है वो देवनागरी है। भाषा के दो रूप हैं, लिखित व मौखिक। अब है कि भाषा के किस रूप का आपको पता चलता है या किस रूप का यहाँ पर प्रयोग हो रहा है। तो पत्र जब हम लिखते हैं तो वो लिखित भाषा का रूप है। भाषण में आप सिर्फ सुनने का काम कर रहे हैं तो वो मौखिक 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 रूप है, उस भाषा का मौखिक रूप है। टेलीफोन है, टेलीफोन में भी आप बात सुन रहे हैं किसी की तो वो भी मौखिक रूप है। और समाचार पत्र वो लिखित रूप है, क्योंकि लिख लिखकर आपको बात बताई गई है तो वो भाषा का लिखित रूप है।